ISRO ने अगले चंद्र मिशन Chandrayaan-3 के लिए लॉन्च की तारीख और समय की घोषणा की है। अंतरिक्ष यान ने 14 जुलाई को दोपहर दो बज के पैंतीस मिनट बजे Sriharikota में Satish Dhawan Space Centre में दो लॉन्च पैड से लॉन्च किया था। मिशन में एक लैंडर और रोवर शामिल है, जो पिछले चंद्रयान 2 मिशन के डिजाइन के समान है, लेकिन एक ऑर्बिटर के बिना। इस साल 23 अगस्त को लैंडिंग होने की उम्मीद है। यह ISRO और भारत के लिए वास्तव में रोमांचक मिशन है। 2019 में वापस चंद्रयान 2 के ऑर्बिटर और लैंडर ने संचार खो दिया और चंद्र सतह पर छूने से पहले केवल कुछ सेकंड दुर्घटनाग्रस्त हो गए। इस बार चंद्रयान के लिए 3 ISRO को उम्मीद है कि भारत के अंतरिक्ष यान इंजीनियरिंग में सुधार हुआ है और हम वास्तव में एक प्रदर्शन कर सकते हैं चंद्रमा की सतह पर नरम लैंडिंग। और फिर विस्तार से इसका मतलब ये होगा कि हम मंगल के लिए एक लैंडर की तैयारी के लिए भी तैयार हैं, लेकिन ये भी कि चंद्र दक्षिण पोल के लिए एक आगामी इंडो जापानी मिशन है जो जल्दी होगा, इसलिए इजराइल भी उसके लिए तैयार हो रहा है और इस तरह Chandrayaan-3 mission काम करने जा रहा है। Chandrayaan-3 को लॉन्च वाहन Mark 3 या LVM3 पर लॉन्च किया जाएगा, जिसने चंद्रयान 2 भी लॉन्च किया था। ये Chandrayaan-3 mission एक तकनीकी प्रदर्शनकारी भी है और इसका उद्देश्य परीक्षण, लैंडिंग और रोविंग क्षमताओं का उद्देश्य है। और इसलिए ये वास्तव में परिष्कृत वैज्ञानिक पेलोड नहीं ले जाता है। विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर के नाम चंद्रयान 2 के लैंडर और रोवर के समान है और इसी तरह के डिजाइन भी है, हालांकि लैंडर को थोड़ा सुधार किया गया है। इस मिशन का प्रमुख उद्देश्य निश्चित रूप से चंद्रमा की सतह पर एक अंतरिक्ष यान को उतरने के साथ साथ चंद्रमा पर आगे बढ़ने और रोने के पीछे इंजीनियरिंग और क्षमता का प्रदर्शन करना है। इसके अलावा मिशन में मिट्टी के वैज्ञानिक अवलोकन करने और मिट्टी की संरचना पर छोटे प्रयोगों के साथ साथ पानी के साथ छोटे प्रयोगों को पूरा करने के लिए सरल पेलोड है जो थोड़ा सा आएगा। अब विक्रम लैंडर को मजबूत पैरों के साथ अपग्रेड किया गया है और सिग्नल के नुकसान की संभावना को कम करने के लिए इसमें अधिक इंस्ट्रूमेंटेशन अतिरेक भी है, जो दुर्घटना से ठीक पहले चंद्रयान 2 के साथ हुआ था। विक्रम लैंडर निश्चित रूप से भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम विक्रम साराभाई के पिता के लिए नामित किया गया है। इसका वजन लगभग 1470 किलो है और इसके आयाम लगभग आठ एक बटा दो फीट छह फीट से तीन फीट से है। यह एक प्रणोदन मॉड्यूल से भी सुसज्जित है। ये ढेर को पैंतरेबाजी करेगा। स्टैक लैंडर और रोवर संयुक्त है, जो कक्षा में प्रणोदन मॉड्यूल के साथ बैठा है और इस पूरे स्टैक को चंद्रमा के चारों ओर एक परिपथ 100 किलोमीटर की कक्षा में चलाया जाएगा। ये प्रोपल्शन मॉड्यूल अब प्रज्ञान रोवर द्वारा किया जाएगा, जो कि लैंडर का पेलोड है। जब लैंडर एक रैंप को नीचे बढ़ाता है तो टचडाउन पर लैंडर से बाहर निकल जाएगा। 26 के वाहन में 6 पहिए हैं और इसमें 3 फीट के आयाम दो एक बटा दो फीट लगभग 3 फीट तक है। ये सत्ता के लिए सौर पैनलों से सुसज्जित है निश्चित रूप से, और यह नेविगेशन के लिए 2 कैमरे वहन करता है और यह चंद्र सतह पर 1 सेंटीमीटर प्रति सेकंड की गति से आगे बढ़ने में सक्षम होगा।
एक गर्भनाल कनेक्टर या एक कॉर्ड भी है जो लैंडर और रोवर को जोड़ता है। शारीरिक रूप से इजराइल एक ही लागत बचत उपायों और तकनीकों के साथ चंद्रमा पर जाने वाला है जो कि मंगालियन के लिए अपनाया गया था जब यह उड़ान भरने की बात आती है, क्योंकि LVM3 चंद्रमा तक सभी तरह से ईंधन नहीं ले जा सकता है। ये पांच बार की परिक्रमा करके पृथ्वी के चारों ओर युद्धाभ्यास करने वाली कक्षा को बढ़ाएगा। इससे पहले प्रोपल्शन मॉड्यूल फिर रॉकेट के नाक शंकु से चंद्रमा के लिए एक प्रक्षेपवक्र में टूट जाता है। अब चंद्रमा के पास पहुंचते समय यह अंतरिक्ष यान को फिर से जोड़कर विपरीत करेगा और फिर प्रोपल्शन मॉड्यूल स्टैक को धीमा करने में मदद करेगा और इसे अपने नामित लूनर ऑर्बिट में कम कर देगा। और एक बार फिर ऐसा करने के लिए ये पांच बार चंद्रमा की परिक्रमा करेगा, अंततः 100 किलोमीटर की गोलाकार कक्षा में आ जाएगा। ये टैप यहाँ कुछ समय के लिए रहेगा जिसे हम अभी तक नहीं जानते हैं, और इसके सभी सिस्टम का परीक्षण किया जाएगा और फिर अब के रूप में पहली नर्म लैंडिंग का प्रयास 23 अगस्त को किया जाएगा। लैंडर अपने स्वयं के थ्रस्टर्स का उपयोग खुद को नीचे करने के लिए करेगा और एक स्थायी स्थिति में आने के लिए अपने पैरों का उपयोग करेगा। फिर रोवर को तैनात किया जाएगा और अब पेलोड को रोल आउट किया जाएगा जो मिशन वहन करता है। जैसा कि हमने चर्चा की है, मिशन में बुनियादी पेलोड है और यह वास्तव में बहुत सारे नए ओरेगन ग्राउंड ब्रेकिंग वैज्ञानिक डेटा को इकट्ठा करने की उम्मीद नहीं है क्योंकि यह एक इंजीनियरिंग प्रदर्शन मिशन है। प्रणोदन मॉड्यूल पृथ्वी की कक्षा से चंद्रमा की कक्षा तक काम करेगा और इसरो ने कुछ परीक्षणों के लिए इस अवधि का उपयोग करने का फैसला किया। तो ये प्रणोदन मॉड्यूल एक पेलोड को आकार देता है जिसे आकार कहा जाता है, जो चंद्र कक्षा से पृथ्वी के वर्णक्रमीय और ध्रुवीय डेटा प्राप्त करेगा। विक्रम लैंडर में रुम्बा होता है जो चंद्रमा के ऊपर वातावरण के साथ आयनमंडल और वातावरण का अध्ययन करेगा। पीछा किया गया प्रयोग जो तापीय चालकता और तापमान की बीमारियों को मापेगा, सतह प्लाज्मा घनत्व और इसके उतार चढ़ाव के ओवरटाइम की गणना करने के लिए लैंडिंग साइट और एलपी के चारों ओर चंद्रमा भूकंप को मापने के लिए है। एक चौथा पेलोड भी है जो नासा से है। यह एक लेजर गली है और इसका उपयोग लेजर के अध्ययन के लिए किया जाता है जो पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की दूरी को पृथ्वी से निकाले गए लेजरों का उपयोग करके और चंद्रमा से वापस परिलक्षित होगा। प्रज्ञान रोवर एपीएक्सेस और लिब्स को वहन करता है। ये दोनों लैंडिंग साइट पर मिट्टी या चंद्र विनियमन की संरचना का अध्ययन करने के लिए उपयोग किए जाने जा रहे हैं। अब यहाँ पृथ्वी से चंद्रमा पर ऑपरेटिंग मिशनों का सबसे बड़ा नुकसान है क्योंकि जिस तरह से चंद्रमा सूर्योदय से सूर्योदय के लिए एक चंद्र दिन की परिक्रमा करता है, हमारे लिए सिर्फ 24 घंटे है। चंद्रमा के एक दिन के दिन 15 पृथ्वी के दिन वास्तव में है 15 पृथ्वी के दिन। लैंडर और रोवर को कार्य करने के लिए सौर ऊर्जा की आवश्यकता होगी, इसलिए लैंडिंग के बाद मिशन का अपेक्षित जीवनकाल वास्तव में सिर्फ 14 दिन है। 14 दिनों के बाद जब चंद्र रात शुरू होती है तो सतह पर गर्मी को फिर से शुरू करने के लिए चंद्रमा पर कोई वातावरण नहीं होता है, इसलिए एक बार सूर्यास्त होने के बाद तापमान सीमा से कम हो जाता है। कहते हैं 120 डिग्री सेल्सियस के बारे में एक माइनस एक सौ बीस डिग्री सेल्सियस से लगभग 120 डिग्री सेल्सियस लैंडर और रोवर नहीं कर सकते।